So, यहाँ पे two new system applications, HyperOS के latest updates के साथ rolling out and start हो चुके हैं with new changes So, अगर आप यहाँ पे F6, F5, Redmi का कोई भी model और अगर आप यहाँ पे X6, X6 Pro याने की Hoco के device के कोई से भी smartphone को use कर रही है So, आप के लिए यहाँ पे दो new launchers के update अविलेबल हो चुके हैं सबसे पहले है HyperOS का जिसका stable version 4.39.14 818406051932 में हमें देखने के लिए मिलता है और इसमें आपको वो ही animations में आपको बहुत सारे changes आपको देखने के लिए मिलते हैं जैसा की आप यहाँ पे चेक आउट कर सकते हैं मैं इसको अपडेटेड कर चुका हूँ अपने X6 Pro China variant में और मुझे इसमें updated animations updated UI सब कुछ देखने के लिए मिल जाता है और इसी के साथ अगला है Poco के smartphones के लिए जिसका stable version 4.39.14759005281449 हमें देखने के लिए मिलता है और इसमें आपको change log updated widget catalog interface यानि कि आपको इसमें new app vault और new app vault के साथ आपको इसमें widgets के layout में भी app vault का support अभी finally and finally देखने के लिए मिल चुका है possibility to select folder size regular and large और xxl आपको पहले भी देखने के लिए मिल चुका था अगर आपकी device में नहीं मिला है तो इसको update करने के बाद आप check out कर सकते हैं अगला change है new 4x7 desktop grid option अगर आपको settings में home screen में आपको यहां पे home screen layout में 4x7 देखने के लिए नहीं मिल रहा है तो आप इसको update करके check out कर सकते हैं आपको 4x7 भी देखने के लिए मिल जाएगा और अगला feature is optimizing the application fixings and improvements तो यह दो new updates आपके available हो चुके हैं अगर आपको अभी तक नहीं मिले तो आप इनको manually update कर सकते हैं कोई भी issue आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा तो क्या आप इन दो applications को update करने के लिए जा रहे हैं comment now and subscribe now आपको अगल